वो भी क्या दिन थे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मेरे दोस्त राहुल की प्रेम कहानी के बारे में। राहुल बिहार का रहने वाला है और पढ़ाई के साथ साथ गेम में काफ़ी इंटरेस्ट था उसका। राहुल एक दिन दुकान कुछ सामान लाने के लिए गया, दुकान से लौट ही रहा था, उसी वक्त उसे एक खूबसूरत सी लड़की नजर आई। राहुल बस उसे देखता रह गया। उसे ऐसा लग रहा था कि मानो इससे पहले कभी ऐसी लड़की उसने देखी ही नहीं। राहुल बस उसे देख रहा था। फिर उसे रियलाइज हुआ कि यार ये शहर है, यहाँ कितनी लड़कियाँ हम देखते हैं बट वो दोबारा नज़र थोड़ी ना आती है, और ये भी कल थोड़ी ना नज़र आएगी मुझे। राहुल चुपचाप घर चला गया। दूसरे दिन फिर वो लड़की नजर आई उसे और ये सिलसिला चलता रहा। राहुल को अब पता चल चुका था कि वो लड़की कितने बजे आती है। ठीक चार बजे आती थी वो लड़की, और राहुल सज धज कर चार बजे उस दुकान के पास पहुंच जाता था। लड़की भी अब नोटिस करने लगी थी कि कुछ तो बात है, ये लड़का मेरे लिए ही आता है यहाँ पे। एक हल्की सी मुस्कान देकर लड़की चली जाती थी। पंद्रह दिन बीत चुके थे बट अभी भी राहुल की हिम्मत नहीं हुई कि अब राहुल कुछ बात कर सके उस लड़की से। राहुल बहुत प्यार करने लगा था उस लड़की से। दिन रात सिर्फ उस लड़की के बारे में सोचता था। उसे अभी तक उस लड़की का नाम भी नहीं पता था, बट फिर भी सिर्फ उस लड़की के बारे में सोचता था। एक दिन राहुल कुछ पेपर में लिखा, लिखने के साथ साथ उसने अपना नंबर भी लिख वहां पे दिया और उस लड़की को दे दिया। और उसमें लिखा था कि अगर तुम मुझसे प्यार करती हो तो तुम मुझे इस नंबर पे फ़ोन करना। तीन चार दिन बीत चुके थे लेकिन अभी भी राहुल के पास कोई कॉल नहीं आया। राहुल अब टूट चुका था, बहुत परेशान रहने लगा राहुल। उसे ऐसा लगा कि वो लड़की प्यार नहीं करती उससे, अपना पढ़ाई में मन लगता उसे, ना गेम खेलने में मन लगता उसका।
बहुत परेशान रहने लगा था राहुल। एक दिन किसी न्यू नंबर से उसके पास कॉल आया और एक लड़की की आवाज़ आई। उसने बोला कि मैं सुप्रिया बोल रही हूँ। इसे नाम भी नहीं पता था अभी तक। इसने बोला कौन सुप्रिया? उसने ठीक अपने बारे में बताया, सब कुछ बताया। राहुल बहुत खुश था, पर मानो खुशी से पागल हो गया था। उसे भरोसा नहीं हो रहा था कि जिस लड़की के पीछे वो इतना पागल था उसने उसे फोन किया। फिर लड़की ने अपने प्यार का इजहार किया कि मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ। राहुल बहुत खुश था। हर एक ही शहर के होने के कारण ये दोनों फ़ोन पे अब बात करने लगे और एक दूसरे से मिलना जुलना शुरू कर दिया। तो दोस्तों, ये थी राहुल की प्रेम कहानी। तो मैं कोई नई स्टोरी के साथ फिर मैं मिलूँगा। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए।